Hello my magical family, how are you? Welcome back to my channel. So आज मैं आप सबके लिए एक खूबसूरत सी सक्सेस स्टोरी लेके आई हूँ। ये सक्सेस स्टोरी है एक क्यूट से कपल की, जिन्होंने Hooponopono प्रेयर की हेल्प से अपने रिलेशनशिप को अच्छा किया है। अपने रिलेशनशिप को उन्होंने Breakup se Patchup में चेंज कर लिया है। ये सक्सेस स्टोरी है मेरे एक फ्रेंड की, जिन्होंने अपने रिलेशनशिप को बहुत अच्छा बनाया है और आज उनकी एंगेजमेंट भी हो गई है और अब वो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश हैं। आप सबको पता है कि Hooponopono प्रेयर एक एंशिएंट हवाईयन प्रेयर है। वो ये एक हीलिंग प्रेयर है। ये प्रेयर बहुत सिंपल है, इसके सिर्फ फोर फ्रेजेस होते हैं। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. ये फोर लाइंस में वो magic होता है कि इससे आप अप-, खुद को, अपने रिश्तों को, वो हर चीज़ को आप हील कर सकते हो जिसे आप करना चाहते हो। ये प्रेयर आपको फिज़िकली और मेंटली हील करती है। मैं आपके साथ एक छोटी सी सक्सेस स्टोरी शेयर करूंगी जिससे आप डेफिनेटली मोटिवेट होंगे और आप खुद को और अपने रिश्तों को हील करोगे और अपनी सक्सेस मेरे साथ डेफिनेटली शेयर करोगे। सो, ये सक्सेस स्टोरी ऐसे है कि ये मेरी फ्रेंड की रियल सक्सेस स्टोरी है। उन्होंने ही मुझसे पूछा था कि क्या मैं अपने Breakup को Patchup में चेंज कर सकती हूँ, क्या मैं अपने रिश्ते को पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत बना सकती हूँ। सो मैंने बोला था कि डेफिनेटली ये आप पे है, अगर आप करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली कर सकते हो, क्योंकि आपने खुद ही इसे ख़राब किया है और आप खुद ही इसे हील कर सकते हो। मैं फिर बोल रही हूँ कि ये आप पे है, अगर आपने खुद ख़राब किया है तो आप खुद ही हील कर सकते हो। ठीक है, उनका रिलेशनशिप था वो टू ईयर्स से था। पहले तो उनका रिलेशनशिप बहुत अच्छा था, बट धीरे धीरे उस लड़की के कारण ही उनका रिश्ता था वो नेगेटिविटी में चला गया, because वो लड़की उन पे बहुत ज़्यादा शक करती थी और हर जगह उनको पूछना था कि वो कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, किसके साथ है, जिससे उनका जो रिश्ता था वो नेगेटिविटी में चला गया और धीरे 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 करके उनका रिश्ता था वो टोटली ख़त्म हो गया। काफ़ी मंथ निकले, ठीक है, उसके बाद उस लड़की ने सोचा कि क्या इतना खूबसूरत रिश्ता था जो मैंने खुद ही ख़राब कर दिया, कहाँ हमें वो रिश्ता मैरिज तक लेके जाना था जो रिश्ता मैंने खुद अपने थॉट्स से, अपने खुद के क्रिएट किए हुए थॉट्स से ख़राब कर लिया और आज हम कहाँ पे हैं। तो उस लड़की ने मुझसे पूछा कि क्या मैं अपने रिश्ते को हील कर सकती हूँ, क्या मैं अपने रिश्ते को जैसे पहले था वैसा कर सकती हूँ। सो मैंने उसे बोला था कि आप कर सकते हो, आप पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत अपने रिश्ते को कर सकते हो, बट आपको इसकी हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। आपको ये बिलीव करना होगा कि ये मेरे खुद के थॉट्स क्रिएट किए हुए हैं और अगर मैंने खुद अपने रिश्ते को ख़राब किया है तो मैं खुद ही अपने रिश्ते को हील करूँगी। उसके लिए आपको हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। तो उसने कहा कि मैं करूँगी, मैं अपने रिश्ते के लिए करूँगी, मैं अपने स्पेशल वन के लिए करूँगी। तो मैंने कहा ठीक है, आप उनकी पिक लो जिसमें उनकी आइज़ क्लियर दिखती हूँ, आप उनकी पिक लो और आप Hawaiian Hawaiian Ho'oponopono prayer start करो। आप मॉर्निंग फाइव मिनट्स के लिए करो और इवनिंग फाइव मिनट्स के लिए करो। अगर आपको दिन में भी टाइम मिले तब भी आप करो। बस आपके माइंड में जब भी उनके लिए पॉजिटिव सॉरी नेगेटिव थॉट्स आएंगे, आपको उन्हें पॉजिटिव में कन्वर्ट करना होगा। आपको ये बिलीव करना होगा कि यूनिवर्स मेरे लिए काम कर रहा है, वो मेरे हैं और मैं उनकी हूँ और यूनिवर्स ने हमारा साथ लिखा हुआ है, हमारी मैरिज यूनिवर्स की ने लिखी हुई है। आप जो भी अपने रिश्ते के लिए अच्छा सोचना चाहते हो, आप सोचना शुरू करो। बस आप जब भी प्रेयर करो या दिन में जब भी आप उनके लिए सोचो, आप अच्छा सोचो, एक स्माइल के साथ सोचो कि मेरा रिश्ता बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। जब उसने मेरे कहने पे ये सब किया, धीरे धीरे उनको खुद ही अपने रिजल्ट्स दिखने लगे। मैंने बोला था कि चेज़ मत करना उन्हें, मत देखना कि वो क्या कर रहे हैं, किसके साथ हैं, आप टोटली यूनिवर्स पे छोड़ दो। आप अपना काम करो, यूनिवर्स को अपना काम करने दो। ऐसा ही उसने किया, चेज़ करना उन्होंने टोटली बंद कर दिया। नो, कोई कॉल नहीं थी, कोई मैसेज नहीं था, कुछ भी नहीं था। ऐसे करते करते उनके सिक्स मंथ्स निकल गए। सिक्स मंथ्स के बाद वो लड़का जो उन्हें देखना भी नहीं चाहता था, वो लड़का खुद सामने से आया और उनसे मतलब सॉरी फील किया और अपनी गलती की रियलाइजेशन की। और जैसे ऐसे करते करते उनका रिश्ता पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो गया। आज वो बहुत ज़्यादा खुश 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 नसीब बोल सकती हूँ, क्योंकि उस लड़की ने ही अपने रिश्ते को इतना ब्यूटीफुल बना लिया यूनिवर्स की ब्लेसिंग से। सो आज उनका जो कपल है ना, आप बिलीव नहीं करोगे, बहुत ब्यूटीफुल कपल है। उनकी उनकी एंगेजमेंट वो हो गई है यूनिवर्स की ब्लेसिंग से। आज वो बहुत खुश कपल है। उनके पास दुनिया की सबसे बड़ी खुशी है कि वो एक साथ हैं। अगर वो कर सकते हैं तो डेफिनेटली आप भी कर सकते हो। बस आपको सोचना है, अगर आपकी गलती है नहीं है, बट आपको हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी अपने रिश्ते के लिए, अपने रिश्ते को हील करने के लिए। आप यूनिवर्स पे बिलीव करना, वो आपको रिज़ल्ट डेफिनेटली देगा। क्योंकि कोई भी रिश्ता है वो ख़राब तभी होता है, वो टूटता तभी है क्योंकि हमने खुद ही ऐसे थॉट्स कभी ना कभी क्रिएट किए होंगे। हमारे अंदर कभी ना कभी डर होगा कि मेरे रिश्ते में ऐसा ना हो जाए, मेरे रिश्ते में वैसा ना हो जाए। हम जानबूझकर भी नहीं सोचते, बट वो थॉट्स हमारे अंदर आते हैं। इसीलिए जब भी आप अपने रिश्ते को हील करना चाहो, आप हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लो और Hooponopono प्रेयर करो, आपको डेफिनेटली रिज़ल्ट मिलेगा और आपका रिश्ता पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। ये पावर होती है Hooponopono प्रेयर में। आप पूरे दिल और पूरी एनर्जी से इस प्रेयर को करो और मेरे साथ अपने अमेजिंग से रिजल्ट्स डेफिनेटली शेयर करना। और थैंक यू सो मच।